अलो प्यारे बच्चों कैसे हो आप सब लोग स्वागत है आपका आप ही के अपने चैनल एक्जाम सक्सेज मंतरा पर जैसे कि आप सब लोगों को पता ही कि आज कल हम क्या कर रहे हैं आपकी क्लास 10 की मैत कर रहे हैं उसी के अंतरकत हम चैप्टर 3 का इंट्रोडेक्शन पर अपनी पुत्री से कहता है साथ वर्स पूर्व मैं तुमसे सात गुनी आयू का था ठीक है अब से तीन वर्स बाद मैं तुमसे तीन गुनी आयू का रह जाओंगा अप करना क्या आपको इस सित्य को बीजगा नहीं रूप में व्यक्त करें एवं ग्राफिया रूप में व्यक्त करो तो आपको पहले मरला भी जो इस्टेटमेंट दिया है आपने से क्या बनानी एक्वेशन बनाने के बाद उसको ग्राफिया मैथर से सॉल्व करना है तो चलिए प्यारे आपने देखने देखो क्या कहता है अपताप अपनी पुत्री से कहता है साथ वर्ष पूर्व मैं तुमसे साथ गुनी आयू कता तो देखिए आपके पास यहां पर दो वैरियाबल लाएंगे दो चर आएंगे एक आएगा एक और एक आएगा वाई क्यूंकि जो आपताप ह पताप की ऊचाइगे माना आ अफताप की वर्ष माना आयू कि वर्तमान आयू कितनी मान लिए हमने एक्स वर्तमान आयू आपकी वर्तमान आयू कितनी होगे हमार पास एक्स और उसकी पुत्री की वर्तमान आयू कितनी मान लिए हमने वाई और उसकी पुत्री की वर्तमान आयू क्या मान लिए वर्तमान आयू मान लिए हमने वाई तो उसकी पुत्री के वर्त माना, अयू मान लिए हमने वय, अब देखी, अब क्या कह रहा हूँ, ठीक है, यह दो चीज़ों हमें दी थी, वह वैरेवल्स हमने मान लिए, साथ वर्स पूर्व मैं तुम से साध गुनी, आयू का था तो आपताब अपनी पुत्री से क्या कह रहा है कि वो आज से साथ वर्स पूर्व क्या था अपनी पुत्री से साथ गुनी का आयू का था तो देखिए ये तो हमने इनकी जो आयू मानी वो वर्तमान आयू मानी तो अगर मैं बात करूं साथ वर्स पूर्व आपता क्यों यहां पर 7 वर्ष पूर्व आपताप की आयु निकालनी पड़ेगी हमें, है ना तो यहां पर क्या होगे साथ वर्स पूर्व आफ्ताब की आयू तो कितनी होगे आपकी साथ वर्स पूर्व आफ्ताब की आयू तो कितनी होगे आपकी साथ वर्स पूर्व आफ्ताब की आयू कितनी है एक्स और साथ वर्स पूर्व यानि एक्स माइनस साथ तो जैसे के आपको बताया आप इस तरीके से समझ आपकी वर्तमान आयू जो भी है मना 10 15 मना कुछ बच्चे 15 साल के होंगे तो कुछ बच्चे 15 साल घर आप मैं आप से पूछ ताओं की आठ से 5 वर्ष फूर क्या रही auge तो आप क्य रहे होगी X-7 तो अब चब सक्षास प्रू आप्ताप एक्समान इसनीोगी सरे मेर्ट्राइवी च स्थानां इसनी पर स्पूर्व तो उसकी पुत्री की आयू बैंदail स्ब्सक्राइवी इस consec जैएगी इसके पुत्री की वर्त्मान कीतनी है तो 75 पूर्व पुत्र के आयू कितनी रहे होगी y-7 रहे होगी तो यह बात आपकी समय में होगी y-7 क्योंकि फिर और ही बात है क्वोगि आभी उसकी पुत्र की वर्थमान y य है तो 7 वर्ज पूर कितनी हो जागी y-7 क्या करते नियुक्त सात गनी आउयू को था तो चेंगे आपके पुरव अताब वर्ट पोर्व अक्ताब पुत्री से गुनिये बासद किया एक वस्ताब Dogs प्रिसętapon यह पूर्व से कितनी पूर्व सांट गुनिया एक्स-चारत कोई कुश्छंद८ आपके सातर गाउज्छी जळा धने सॉस्ताब और पूत्री फैने स्तॉन upon 7 भी रख सकते हो, यानि तब ही यह जाके दोनों बराबर होंगे, देखे किस तरीके से, अगर आपकी समझों यह बात नहीं आई, तो इस तरीके से करेंगा, आप देखो क्या कहा, साथ वास पूर मैं तुमसे साथ गुनी आयू का था, यानि जैसे मैं हूँ, मेरी आयू अभी 21 वर्स है, है ना, और मैं कहूँ कि मैं तुमसे कितना, तीन गुना बढ़ा हूँ, तुम्हारी वरत्मान आयू है, साथ, और मैं कहूँ कि मैं तुमसे तीन गुना बढ़ा हूँ, तब ही तो यह दोनों आयू बराबर होंगी इसलिए अब जब इसको डिवाइट करोंगो तो इधर किस भी में चला जाएगा इसलिए तो मुटिप्लाई करना चाहता आसान होगा हमारे पास ठीक है पियरे बच्चों समझ में आया क्या बोला हो क्या कह रहा कि साथ वर्स पूर्व तो साथ वर्स पूर्व आप ता आप कि आयू कि नहीं थी एक्स माइनस साथ वो अपनी पूत्री से कितने था साथ गुनी आयू का था तो इसलिए हमने साथ की multiply किदर करेंगे उसकी पुत्री की तरफ करेंगे जो हमेशा छोटा होता है उसी की तरफ हम क्या करेंगे तरफ में आयू करेंगे जैसे आपको फिर समझातों ठीक है मैंना बोल湿 में कि या इतने करना पड़े गा इ 1975 यह उससे आपकी calculation ज्यादा आसान होगी तो इसलिए हमने क्या किया आप ताप की पुत्री की आयू थी उसमें क्या किरा साथ का multiply किया तो ठीक है प्यारे बच्चों आप देखिए यह बड़ा आसान हो गया है अब हम इसे solve करेंगे सॉल्ब करने के बाद हमारे पास एक equation बन जाएगी तो देखिए एकस माइनस सेवन एकवल टू सेवन इन्टू यानि सेवन वाई सेवन सेवन जा फोटी नाइन माइनस का फोटी नाइन अब आप क्या करिए जो variables है variables को एक तरब लियाए और जो constant है उनको एक तरब लियाए त पराबर माइनस का फोटीन यह इदर जाएगा तो कितने हो आपक fringe का एकस कर तो यानि X-7 य बचेगा नंबेर नंबर number one हो जाएगी ठीक है तो देखिए आपकी समझ में आया होगा ठीक है हमने किस तरीके से इसको solve किया है तो यह होगे हमारे पास equation x-7y वराबर 40-42 यह हमारे पास होगी equation number one तो चलिए अब हम क्या करें अभी हमें दूसरी question भी बनानी है ठीक है तो आप देखिए अब क्या करें अब से तीन वर्ष बाद में तुमसे तीन गुनिया आयू का रह हो जाएगी देखिए फिर मैं आप से वही बात कहूंगा जैसे मैं कहता हूं कि मेरी वर्थ मान आयू 25 वर्थ है और मैं कहता हूं कि आप से 3 वर्थ में कितनी आयू कहा हो जाओंगा तो मैं क्या करूंगा 25 प्लस 3 तो उसी तरीके से उसकी पुत्री की आयू, कितनी होगी, जो उसकी वरत्मान आयूं में आप कितना जोड़द ओगे, तीन जोड़द होगे, तो यह हो गया, अप देखिए उसने क्या अब्से तीन वर्सवाद, तो तीन वर्स बाद दोनों की आयू निकाल दी, मैं तुमसे कितना गुना हो तो देखिए तीन वर्स वाद आप प्रश्ना नुशार ठीक है क्या होगा एक्स प्लस तीन आपताप की आयू उसकी पुत्री की रह जाएगी तीन गुनी रह जाएगी यानि अब आप सोच के बताए आप मल्टिप्लाई किस तरह करोगे आपताप की आयू में करोगे चोटी क को तरह करें तो आपने यहां पर मल्टिप्लाई कर दिया अब आप किया क्या करोगे आप आप चर चर को एक तरफ यानि x यह 3y दर आजाएगा, minus 3y बडाबर 9, यह दर जाएगा, तो कितना हो जाएगा पास, minus 3, यानी x minus 3y बडाबर कितना हो जाएगा आपका, 6, तो यह बन गया आपके equation number 2, यह equation number 2 हो और यह हो गया, equation number 1, तो देखे, पहला पार तो हमने वोल गया, इनको क्या लिखना था, a1 x plus b1 y plus c is equal to 0 यही तो होती थी हमारे पास रैक्षिक समीकरण और दूसरा क्या हो जाएगा a2 x plus b2 y plus c2 बराबर 0 तो देखें यह है आपके पास अब इसको इस रूम में लिख दीजे यानि x minus 7 y और यह इदर बराबर किस तरह minus इदर आएगा यहनि प्लस का 42 बराबर 0 पहली क्वेश्चन आपकी बन जाएगी और दूसरी क्वेश्चन क्या हो जाएगा आपका a2 x minus 3y यह इदर माइप प्लस का इदर आएगा तो किसका माइनस का 6 इक बराबर 0 यह क्या होगे आपके पास आपने जो आपके पास यह इस्तिती दी थी उस इस्तिती को आपने 20 गणेते रूप में निरूपित कर दिया तो प्यारे बच्यों यह जो इसका पहला पार्द सा इसका पहला पार्ट हमने solve कर लिया यह आपकी समझ में आया होगा तो चलिए अब हम चलते हैं इसके दूसरे पार्ट की तरब, दूसरे पार्ट को किस तरीके से हम solve करेंगे तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, इसको मिटा देता हूँ और यह जो दो equation आये, इन दो equation से हमको क्या करना है, graphical representation करना है की तरब चलते हैं, चलिए, जो आपकी questions आई है, पहली मैं उनी questions को लिख देता हूँ, equations कौन कौन से आई है हमारे पास, हमारे पास आई है, x-7y, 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 plus 42 is equal to 0, और दूसरे आई हमारे पास, x-3y-6 is equal to 0, अब इन दो equation स्वाम को क्या करना है, इसका graphical representation करना है, तो दे किस तरीके से होगा, ठीक है, चलिए, तो देखिए प्यारे बच्चो, अब जब भी हमको इनके यहां से graphical representation करना है, तो पहले हम समीकरन नमबर 1 के लिए करेंगे, equation नमबर 1 के लिए करेंगे, तो देखिए आप पहले equation को थोड़ा solve कर लीजिए, समीकरन 1 से, ठीक है, क्या ल मिनस का 42 हो जाएगा, अब उसके बाद हमने क्या करना है, इस तरीके से एक table बनानी है, हम क्या करेंगे, उसका इस तरीके से एक table बनाएंगे, और आपको यहां पर x और y के कम से कम 2 मान लेने, उससे आधिक आप जितनी मर्जी उतने लिजिए, देखिए एक जगा लिखोग x-7y बराबर हमने किला बोला, माइनस का 42, यह आया प्यारे बच्चों हमारे पास, अब आपने क्या करने है, आप अपनी मर्जी से x का कोई भी मान रखें, और जब आप x का कोई मान रखोगे, तो वहां से y का कोई भी मान निकलेगा, आपकी मर्जी में जो आए, आप वो values पूट करिए, लेकिन आप हमेशा कोशिस यह कीजिए, कि आप ऐसी values पूट करिए, जिससे आपके पास ही क्या निकले, हमेशा पूर्ण आंख निकले, यानि एक integer निकले, क्योंकि अगर यह पॉइंट में आएगा, तो आपको solve करने में थोड़ा problem होगी, आप चाहो तो कोशिस करिए, कि 0 रख के देखिए, तो देखिए, जब मैं x की value 0 पूट करूँगा, यानि x की value मैंने 0 पूट कर देखिए, आप यहाँ पर रख के देखिए, x की value आपने 0 रखी तो कितना हो जगा, 0-7y, बराबर minus का 42, तो देखिए, जब आप इसको solve करोगा, तो यह तो value पूट कर सकते हैं, मैंने आपको बोला न, आप x की कुछी भी value रखे, 0 रखे, 1 रखे, 2 रखे, 3 रखे, 4 रखे, पॉइंट में रखे, लेकिन आपने हमेशा कोई क्या करनी है, जो x की value हो, value कैसी हो, आप integer में रखे, इस तरीक, इस integer में रखे, कि y की value में हमेशा किसमें निकले, integer में ही निकले, यानि हमेशा क्या निकले, पूनांक में ही निकले, अगर आप बाकी कोई भी रखोगे, तो value निकल जाएगे, आएगी, value आएगी, लेकिन जब आप उसका graphical representation करेंगे, तो आपको थोड़ा graphical representation करने में आपको थोड़ा problem आएगी, ठीक है, तो चलिए अब हम देखें, दूसरी value रखके देखते हैं, अब हम क्या करते हैं, x की कोई दूसरी value रखके देते हैं, तो देखिए, अगर मैं यहाँ पर 2 रखूँगा, देखिए, अगर मैं यहाँ पर x की value, आपको suppose करके बता रहा हूँ, अगर मैं x की value 2 रखूँगा, तो minus 7y यानि कितना हो जाएगा माइनस का 44 यानि y बराबर माइनस का 44 अपॉन माइनस का 7 देखिए कार दिया आपने अब जब आप इसको सॉल्व करेगो तो साच्छा का बैल इस यानि 6 पॉइंट संथिंग आएगा और आप रख सकते हो यह वैल्यू भी रख सकते हो आप यहां पर लेकिन मैंने क्या बोला आप जब ग्राफिकल रिपर्जेंटेशन करोगे तो प्उयंट में थोड़ा रिपरजेंटेशन करने में बच्चों को प्रावमनम होती है तो आप यह इसी वैल्यू रखो ताकि आपको य की वैल्यू भी क्या मिले इंटीजर ही मिले तो देखिए आप रख सकते हो है यह value भी कोई दिकत नहीं है कोई issue नहीं है आप कुछ भी value रख सकते हैं मैंने आपको बताया लेकिन आप कोशिस यह करें कि आप x की कोई ऐसी value रखे ताकि y की value भी integer ही मिले तो देखें अगर मैं यहाँ पर x की value 7 रखता हूं तो यह इदर जाएगा माइनस का हो जाएगा माइनस माइनस प्लस यानि 42 और 7 कितना हो जाएगा 49 और 7 7 जा 49 यानि अगर मैं x की value 7 रखो तो मेरे को y की value भी एक integer ही मिलेगी ठीके यह बचों आपको धीरे धीरे जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करोगे यह आपकी समझ में आता जाएगा हां मैंने आप आपको पता है अगर आप नहीं निकाल पार हो आपके पास टाइम इतना नहीं कि आप नहीं सोच पार हो क्या हो तो आप x की कोई भी value put कर लीजिए आपको जो भी y की value मिलेगी उससे भी आपका answer आजाएगा लेकिन आपको graphical representation फिर थोड़ा संबल कर करना होगा तो चलिए हम हमने क्या क्या एक्स की value हम कितनी put कर रहे हैं 7 put कर रहे हैं देखिए मैंने x की value 7 put कर दी तो माइनस 7y ब्राबर माइनस का 42 अब जब मैं इसको further solve करूंगा तो इसको इधर ले जाओंगा क्योंकि हम क्या करते हैं जब भी हम किसी भी question को solve करते हैं तो हम क्या करते हैं जो variables होत 7 हो जाएगा यानि माइनस का 7y ब्राबर माइनस माइनस का प्लस यानि 42 और 7 कितना हो जाएगा 49 और आपको एक चीज हमेंसे याद रखने की sign हमेंसे किसका आता जो बड़ी संख्या होती है माइनस का 49 हो जाएगा अब जब आप इसको further solve करोगे तो य बराबर माइनस का 49 अपोन माइनस का 7 से 7 कट गया 7 7 जा 49 तो यानि आपके यहाँ पर जब आपने एक सी वैल्यू सेवन पूट की तो य की वैल्यू भी कितनी मिली आपको 7 ही मिली तो इस तरीके से हम इसकी दो व कितनी होते हैं अब जाँ आप जाओ निकाललो लेकिन आपको दो लगेगे तो आपको तक रही है चलिए यह Halo 1 है अब हम चलते हैं आपका equation number 2 पर तो देखिया equation number 2 से समीकराण 2 से अब देखिया हमारे बाद समीकराण 2 से क्या है यह समीकराण 2 इसको थोड़ों मैं further solve कर लेता हो जैसे मैंने उपर वाले equation की तो x-3y बराबर यह दर जाएगा कितना हो जाएगा प्लस का 6 हो जाएगा अब इसी तरीके से आप टेबिल बनाओगे x की दो values पूट करोगे वहां से आपके पास y की दो values निकलेंगी तो यह होगा आपके पास x और यह होगा आपके पास y तो चलिए अब हम इसकी further values put करके देखते हैं आपको दिखाई दे रहा होगा ठीकिए यहां पर करके दिखा रहा हो मैं x-3y बराबर 6 x-3y बराबर कितना होगे अपने बास 6 होगे आपको सीधर सीधर दिखाई दे रहागा अब आप x की value 0 रख दोगे तो y की value कितनी आ जाएगी 2 आ जाएगी ठीक है तो मैं क्या कर रहा हूँ पहले x की value 0 put कर रहा हूँ तो x की value जा मैं 0 रखूंगा तो 0-3y बराबर कितना हो जाएगा 6 हो जाएगा अब देखे जब आप इसको further solve करोगे तो यह 0 हो गया यानि-3y बराबर 6 हो गया तो y की value कितनी आ जाएगी 6 बटे माइनस का 3 तीन दुना 6 यानि कितनी आ गया आपके वास y की value माइनस की 2 आ चुकी है y की value आपके वास कितनी आई माइनस की 2 आई चलिए अब दूसरी values को पूट करके देखते हैं अब देखिए अगर मैं यहाँ पर x की value 2 पूट कर दो आप कुछ भी पूट कर सकते हैं अगर मैं यहाँ पर x की value 2 पूट कर दो तो 2-3y बराबर कितना हो रहा है 6 हो रहा है ठीक है तो जब यह इदर जाएगा तो कितना हो जाएगा क्वास 3y बराबर 6-2 minus 3y बराबर कितना हो जाएगा आपके पास ही 4 हो जाएगा तो यानि y की value 4 आप minus 4 upon 3 आएगी यानि यह भी क्या है आपके पास एक integer नहीं है आप यह value भी ले सकते हो लेकिन मैं आपको क्या बोला आप हमेशा कोसिस करें कि आपको जब x की ऐसी values पूट करें ताकि आपको y की आपके पास तो इस तरीके से हम क्या कर चुके है पहले इनकी values निकाल चुके है एकस की values भी निकाल चुके है और य की values भी दो दो values कम से कम हम निकाल चुके हैं और दोनों equations के लिए निकाल चुके हैं अब देखिए उसके बाद क्या करने आपको आस graph paper होगा आप graph paper में फिर क्या करेंगे graph draw करेंगा आप देखे graph draw किस तरीके से करते हैं यह हो गया हमारे पास ठीक है यह क्या है y axis है यह क् आप एक हो गया यह क्या हो जाएगा वाई एक्स हो जाएगा ठीक है you ya' up क्या खुआह बैल्य देखिए देखिए लिए एकसपे मैक्सिमम वैल्यू कितनी है कि पास सेवन टो एकसपर Seven पैंट तक जांगे और ओड्य एकसपर मैक्सिमम भेली कितनी आपका सिए और बूड श्यांड देखिये है तो वहां चलेंगे देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, और 7, और देखें साथी साथ आपको yx पर minus की values भी दिखाई दूरूगे, आप minus की values की तरफ भी चलेंगे हैं ना, minus का 1, minus का 2, minus का 3, ठीक है, चलिए, आप इनके values लिख देते हैं, ये हो गया का 1, ये 2, ये 3, ये 4, 5, 6, और 7, ये नीचे की तरफ है, तो नीच का 2, minus का 3, yx से उपर की तरफ है, प्लस का, तो प्लस का 1, 2, 3, 4, 5, 6, और 7, तो ये हो गए प्यारे बच्चों आपने, जो आपने ग्राफिकल रिपरजेंटर सेंगना था, आपने इस पर पॉइंट पर लगा दिया, देखें, यहाँ पर थोड़ा गलत हो सकता है, क्यूंक से बनाना, तो चलिए, अब हम देखते हैं, तो देखें, आब question number, x की value 0, तो y की value कितनी है, आपको आज़ें, 6, यहाँ पर टो क्या होता है, यहाँ पर यह वाला point आएगा, आपको आज़ें, यानी यहाँ और यहाँ पर ठीक है यह सेवैंट आपका और यह ऊस्साट में अब आपको कैया एसे आप क्या करोगे मिलां दोगे अब यह देखे यह कौन सी QWESIUR का है हमारे पास इस 손 वाली को समीर करना आया है लाइन आएक को लिख को लिख दो यह पर X-7Y-42 तो यह होगे हमारे पास पहले बाली लाइन पर आ चाहिए आप दीकर दूसरी इनके सरे के समार पास x की value 0 तो y की value minus 2 यहाँ जाएगे यहाँ पर फिर क्या x की value 6 और y की value 0 यहाँ आप क्या करोगे इन दोनों लाइनों को मिला दोगे इस तरीके से आप मिला दोगे तो देखें यह कौनसी question का है आपके पास इस वाली का x minus 3y minus 3y minus 6 ब्राबर 0 तो यह हो गया प्यारे बच्चों आपका graphical representation इस तरीके से हमने क्या करना है इन equations का graphical representation करना है और देखें मैं आपको दोसरी चीज़ बतातू ज वही क्या होता है इनकी answers होते हैं किस तरीके से निकलते हैं वह जब आग गया आएगा आपका खाई पर तो बता दूंगा तो आपकी समद में आएगा आपके सबसे बहला आप क्या करोगे जो भी आपका equations दिये हैं उन equations में आप x की कोई भी value पूट करोगे और x की कोई भी value मिलेंगी और आपने हमेंसा कोई सिय करने हैं कि आप x की ऐसी values पूट करोगे ताकि आपको y की value हमेंसे क्या मिलें इंटीजर मिलें जब आपको x और y की दो-दो values मिल जाएंगी तो आप क्या बनाओगे इस तरीके से ग्राब बनाओगे और ग्राब किस तरीके से बनाना है मैंने आपको अभी सिखाया है अगर कुछ बच्चों की समझ में नहीं आया हुए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं मैं आपको दुबारा से बता दूंगा और अगर आपकी समझ में नहीं आया तो अभी हम इस तरीके के 3-4 questions और करेंगे इसी exercise के तो आपकी समझ में अच्छे से आ जाएगा तो ठीक है प्यारे बच्चों आसा करता हूं कि जो questions मैंने आपको बताएं मैंने देखिए बहुत detail में बताया है ताकि जो पहली बार आपकी देख रहा हो जिसने आसे पहले mathematics जंग से ना कियो उसकी समझ में भी आ जाए इसी लिए मैंने एक question को करन में ही कम से कम 20 मिनिट लगे होंगे है ना तो चलिए ठीक है दूसरा question देखेंगे कल अगर आपको हमारा पढ़ाया वह अच्छा लगता है तो आप अपने दोस्तों को भी बता सकते हैं कि आप हमारे चैनल एक्जाम सक्चास मंतरा से अध्यान कर सकते तो ठीक है प्यारे